सुबह रोटी सब्जी बनाने का मन ना करे और टिफ़िन के लिए क्या बनाए बिल्कुल समझ ना आए तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। ये इतना ज़्यादा टेस्टी बनता है ना कि सभी बहुत ही ज़्यादा पसंद करेंगे। पाँच मिनट में बन के तैयार हो जाता है और इसका स्वाद इतना ज़्यादा अच्छा रहता है ना कि हर दिन इसी को बनाने के लिए बोलेंगे। बच्चे से लेके बड़े सभी बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। आप सभी का स्वागत है CG kitchen with Jharna में। तो यहाँ पे मैं एक मीडियम साइज़ का कच्चा आलू ले ली हूँ। तो आलू का छिलका सबसे पहले मैं निकाल चुकी हूँ। अब इसको हम छोटे-छोटे टुकड़ों में कट लगा लेते हैं। सब्जी में डालने के लिए काटते हैं ना, बस वही साइज़ का हम इसको काट लेंगे। तो यहाँ पे लगभग पूरा आलू कट हो चुका है। अब इस आलू को मैं एक बार धो लूँगी। अब यहाँ पे मैं मिक्सी का जार ली हूँ। मिक्सी के जार में आलू को धोने के बाद डालना है। तो यहाँ पे पूरे आलू को मैं डाल चुकी हूँ। अब यहाँ पे छोटे साइज़ का मैं प्याज ली हूँ, तो प्याज को भी रफली ऐसे ही कट लगा लेंगे। तो यहाँ पे प्याज कट हो चुका है। दो से तीन कली लहसुन की डाल रही हूँ, छोटा सा टुकड़ा अदरक का, और यहाँ पे एक हरी मिर्च। पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है यहाँ पे, बिना पानी के इसका हम पेस्ट तैयार करेंगे। तो यहाँ पे देखिए पेस्ट तैयार हो चुका है। अब एक कटोरी में नाप के मैं सूजी डाल रही हूँ। मोटी पतली कोई सी भी सूजी आप यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं दो से तीन चम्मच के लगभग ना पानी डाल दूंगी, ज़्यादा नहीं पानी ऐड करेंगे, दो से तीन चम्मच ही पानी यहाँ पे ऐड की हूँ। अब यहाँ पे हम फिर से मिक्सी को चलाएंगे तो बहुत ही अच्छे से पेस्ट तैयार हो जाएगा। देखिए एकदम ना गाढ़ा है और ना ही ज़्यादा पतला, बस हमको इतना ही पेस्ट चाहिए। तो चलते हैं अब गैस पे। तो गैस में मैं कढ़ाई चढ़ाई हूँ, दो चम्मच तेल डाली हूँ कुकिंग ऑयल। अब आधा चम्मच जीरा डाल रही हूँ। जीरा को थोड़ा सा गोल्डन कलर होने देंगे। अब यहाँ पे एक चम्मच सफ़ेद वाला तिल डाल रही हूँ। अगर आपके पास सफ़ेद तिल नहीं है तो आप काली तिल भी डाल सकते हैं। अब सेम कटोरी में नाप के एक कटोरी पानी डाल रही हूँ। पानी डालने के बाद हम एक बार सभी को मिला देंगे और गैस के फ्लेम को ना कम में ही रखना है। सभी को मिला देंगे। अब यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक डाल रही हूँ, आधा चम्मच चिली फ्लेक्स। हम हरी मिर्च भी डाले हैं आलू के पेस्ट में, तो मिर्ची देख के डालिएगा। अब यहाँ पे थोड़ा सा मैं काली मिर्च डाल रही हूँ और आधा नींबू का रस। नींबू का रस डालने से ना बहुत ही टेस्टी बनेगा ये नाश्ता। अगर आपके पास नींबू नहीं है तो आधा चम्मच अमचूर पाउडर डाल सकते हैं। तो यहाँ पे एक उबाल आ चुका है, पानी में अच्छे से उबाल आ रहा है। तो अब हम आलू और सूजी का पेस्ट बना के तैयार किए हैं ना, उसको पूरा डाल देंगे। डालने के बाद इसको अच्छे से हम मिलाते जाएंगे, गुठली ना बने ऐसे मिलाते जाना है इसको। सूजी बहुत ही जल्दी पानी ले लेता है और ये बहुत जल्दी गाढ़ा हो जाएगा, तो जल्दी जल्दी इसको मिलाते जाना है। अब गैस के फ्लेम को ना थोड़ा सा मैं बढ़ाई हूँ अब उसके बाद हम इसको मिलाते जाएंगे तो ये जल्दी से सूखा सूखा हो जाएगा। तो यहाँ पे ये इकट्ठा हो रहा है एक जगह। देखिए बहुत अच्छे से ये सूखा सूखा हो चुका है। अब मैं थोड़ी सी धनिया पत्ती और इसमें ऐड कर रही हूँ। धनिया पत्ती डालने के बाद अच्छे से मिला देंगे तो धनिया पत्ती पूरे में सूजी में अच्छे से मिक्स हो जाएगा। तो अब यहाँ पे ये एकदम परफेक्ट तैयार हो चुका है, बिल्कुल भी गीला नहीं है और चिपक भी नहीं रहा है। तो अब मैं गैस को बंद कर देती हूँ। तो यहाँ पे मैं एक थाली ले ली हूँ। थाली में थोड़ा सा ना मैं तेल लगा रही हूँ क्योंकि थाली में चिपके ना इसलिए। तो अब जो हम तैयार किए हैं ना उसको पूरा इसमें डाल देते हैं। अभी बहुत गरम गरम है तो गरम गरम में ही इसको हम फैलाते जाएंगे। तो बस हल्का हल्का फैलाते जाएंगे। मैं इसको गोल सा फैला रही हूँ, आप इसको कोई सा भी शेप दे सकते हैं। तो यहाँ पे हल्का हल्का दबाएंगे क्योंकि सूजी ना बहुत ही सॉफ्ट हो गया है, तो ये बहुत ही इजी तरीके से फैल जाएगा। अब यहाँ पे चम्मच की सहायता से इसको मैं बराबर कर रही हूँ। तो देखिए अच्छे से गोल शेप हो चुका है। पाँच मिनट के लिए मैं इसको ठंडा की हूँ। अब पाँच मिनट के बाद हम इसको कट कर देते हैं। तो मैं यहाँ पे पिज़्ज़ा कटर से काट रही हूँ, आप इसको सिंपल चाकू से भी काट सकते हैं। जैसे पिज़्ज़ा को हम कट करते हैं ना, बस वैसे ही इसको मैं कट कर रही हूँ। यकीन मानिए इतना ज़्यादा टेस्टी बनता है ना ये नाश्ता। एक बार अब बनाएंगे ना तो दोबारा तो ज़रूर बनाने का मन करेगा। देखिए थाली में भी नहीं चिपका है और बिल्कुल भी गीला नहीं है, ये एकदम अच्छे से निकल रहा है। यहाँ पे सभी को मैं ऐसे ही निकाल लेती हूँ। तो अभी ना हल्का हल्का गर्म है, पूरा ही ठंडा नहीं हुआ है। पूरा ठंडा होगा ना तो ये और अच्छे से सेट हो जाएगा। तो मेरे को जल्दी जल्दी बनाना है ना, तो मैं इसको बस पाँच मिनट के लिए ही ठंडा की हूँ। तो यहाँ पे देखिए ये हो चुका है। अब चलते हैं गैस पे। तो गैस पे मैं तेल पहले से चढ़ा चुकी थी, अच्छे से गर्म हो गया है। गैस के फ्लेम को हाई में ही रखेंगे, हाई फ्लेम में इसको तलेंगे। एक चीज़ का ध्यान रखिए, ये suji ka nashta है ना, तो सूजी के नाश्ते को हाई फ्लेम में ही तलेंगे। अगर हम मीडियम या कम में तलेंगे ना तो बहुत ज़्यादा ऑयली हो जाता है, इसीलिए हाई फ्लेम में ही इसको तलेंगे। एक साइड गोल्डन कलर हो चुका है तो इसको हम पलट लेते हैं। तो <clears throat> ऊपर का साइड भी अच्छे से गोल्डन कलर हो जाए तो अलट पलट के अच्छे से गोल्डन कलर के होते तक हम इसको तल लेंगे। बाहर से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट बनता है ये नाश्ता। बच्चे तो इसके दीवाने हो जाएंगे, ब्रेड का सैंडविच खाना तो भूल ही जाएंगे जब इस नाश्ते को खाएंगे। तो ये अच्छे से तल चुका है, गोल्डन कलर हो चुका है। अब इसको मैं निकाल लेती हूँ और जो बचा है ना उसको ऐसे ही मैं पूरा तल लूँगी। तो यहाँ पे हमारा नाश्ता बनके तैयार हो चुका है, बहुत ही टेस्टी और एकदम क्रिस्पी। वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक करिए। चैनल में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर करिए। यूं ही बने रहिए। Thank you.